नमस्कार, लखनऊ यूनिवर्सिटी ने पोस्ट ग्रेजुएट की एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए डेट्स निकाल दी है। आज के न्यूज़पेपर में भी है, संभावित कार्यक्रम निकाल दिया गया है जो कि 6 सितंबर से शुरू हो रहा है और 13 सितंबर तक आपके एग्ज़ाम्स चलेंगे। न्यूज़पेपर में लिखा हुआ है कि स्नातक की प्रवेश परीक्षाओं के बाद अब लखनऊ विश्वविद्यालय ने 2021-22 की परास्नातक प्रवेश परीक्षा का संभावित कार्यक्रम जारी कर दिया है। प्रवेश परीक्षाएँ 6 सितंबर से ऑफलाइन आयोजित होंगी। सभी पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षाओं की तारीख और समय की जानकारी यूनिवर्सिटी के एडमिशन पेज पर अपलोड कर दी गई है। यह जानकारी लखनऊ विश्वविद्यालय के आईपीपीआर डायरेक्टर डॉक्टर दुर्गेश श्रीवास्तव ने दी। उन्होंने बताया कि पीजी प्रवेश परीक्षा में 100 बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनके जवाब देने के लिए अभ्यर्थियों को 90 मिनट का समय दिया जाएगा। कहने का मतलब है कि जो स्टूडेंट्स अभी कंफ्यूज थे कि आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है ऑब्जेक्टिव होता है या सब्जेक्टिव, तो ये पूरी तरह से एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा। 100 क्वेश्चंस आएंगे, डेढ़ घंटे का समय रहेगा और प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क का होगा, लेकिन कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। दो पालियां बनाई गई हैं, पहली पाली सुबह ग्यारह बजे से दोपहर साढ़े बारह तक और दूसरी पाली दोपहर तीन से साढ़े चार बजे तक रहेगी। यदि किसी एक अभ्यर्थी ने एक से अधिक विषय में आवेदन किया है तो जारी कार्यक्रम में वे विषय एक साथ प्रवेश परीक्षा के लिए लगा दिए गए हैं, तो अभ्यर्थी दो दिन में जानकारी प्रवेश टीम को एडमिशन पेज पर दी गई ईमेल आईडी से दे सकते हैं। इन आवेदन के आधार पर बदलाव किए जा सकते हैं। जो संभावित कार्यक्रम है उसके बारे में अगर बात करें तो 6 सितंबर को पहली पाली में एलएलबी का, फिर दूसरी पाली में एमए मनोविज्ञान यानी MA psychology, MSc in yoga, MVA, MFA, इसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है। सेवन सितंबर को पहली पाली में सैन्य अध्ययन, डिफेंस स्टडीज़, हिंदी और मध्य एवं आधुनिक भारतीय इतिहास मतलब हिस्ट्री का है, दर्शन शास्त्र यानी फिलोसफी, बीपीएड, और दूसरी पाली में geology, chemistry, pharmaceutical chemistry, food processing and technology, राजनीति विज्ञान यानी पॉलिटिकल साइंस, इनका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है। एट सितंबर को एलएलएम का फर्स्ट पाली में, सेकंड पाली में बॉटनी, प्लांट साइंस, माइक्रोबायोलॉजी, अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स, इनका एंट्रेंस है। नाइन्थ सितंबर को प्राचीन भारतीय इतिहास ए I H C जिसको कहते हैं, उसका फुल फॉर्म शायद कुछ होता है और जो भी हो, अप्लाइड इकोनॉमिक्स, अप्लाइड जियोलॉजी और B L I S C मतलब लाइब्रेरी साइंस वाला एंट्रेंस एग्जाम, और biochemistry, C C J S, home science, public health, M P Ed, ये सब एंट्रेंस एग्जामिनेशन है। दूसरी पाली में anthropology, biotech, commerce, computer science, ज्योतिर्विज्ञान, पब्लिक हेल्थ, इसका एंट्रेंस है। टेंथ सितंबर की बात करें तो पहली पाली में अंग्रेजी, फॉरेंसिक साइंस और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन, मैथ्स और एजुकेशन, इसका एमएससी और एमए का क्रमशः जो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है। और सेकंड आपके शिफ्ट में दूसरी पाली में इन्वायरमेंटल साइंस, भूगोल, journalism and mass communication, physics, renewable energy, M L I S C, इसका एंट्रेंस है। ग्यारह को फर्स्ट पाली में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, एम एड दूसरी पाली में सोशल वर्क और जूलॉजी। तेरह सितंबर को पहले में सोशियोलॉजी यानी समाजशास्त्र, स्टैटिक्स यानी सांख्यिकी, और दूसरी पाली में एम वी और एम टी टी एम मतलब टूरिज्म ट्रैवल मैनेजमेंट। तो ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन है आपके, आपके लिए भी यही राय है कि आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन दीजिए तो कोई भी क्वेश्चन छोड़ के मत आइएगा और सारे के सारे क्वेश्चन आपको हल करने में आपका फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि कोई भी निगेटिव मार्किंग है नहीं, है ना। तो उसका पूरा पूरा फ़ायदा आपको ही मिलेगा। और अगर आपने तैयारी करी होगी तो वही है, पोस्ट ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन के लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो आपके आर्ट्स वाले हैं उसमें हो सकता है कि जनरल नॉलेज जीके के क्वेश्चन पे भी आपका जो प्रवेश परीक्षा है उस पर भी आधारित हो। लेकिन अभी एलयू की एक कह सकते हैं कि ये थोड़ी सी कमी है कि वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन का सिलेबस नहीं निकालता है, तो फिर भी आपको अपने हिसाब से वो चीज़ें पढ़नी है, देख लेना, जो भी होगा जैसे भी होगा आप समझ लीजिएगा। और लेकिन ये आप ज़रूर मेरी बात मानिएगा कि आप क्वेश्चन छोड़ के मत आइएगा, जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे अटैम्प्ट करिएगा, क्योंकि इस बार एलयू में पहली बार ऐसा हो रहा है कि निगेटिव मार्किंग नहीं है। इसके पहले 2015 या 14 के पहले निगेटिव मार्किंग नहीं होती थी, उसके बाद से लगा दी गई थी। तो ऐसा कोविड के चलते छात्रों की टेंशन को दूर करने के लिए चीज़ें की गई हैं। बाकी एलयू के एंट्रेंस एग्जाम से जुड़ी जो भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ होती है देर सवेर हम आप तक पहुँचाते जरूर हैं, तो उसके लिए स्टे ट्यून्ड रहिए। धन्यवाद, नमस्कार।